हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। KVS PRT expected cut off क्या हो सकता है? 22 दिसंबर 2018 को जो एग्ज़ाम हुआ है पीआरटी का, उसका कट ऑफ क्या होगा, इसकी बात हम लोग इस वीडियो में करेंगे। पीआरटी में जनरल का कट ऑफ जो होगा इस बार का पंचानवे से लेकर 105 के बीच में होगा। 2016 की बात करें तो 2016 में जनरल का जो कट ऑफ था वो 100 था। वहीं पे 2017 में जनरल का जो कट ऑफ था वो 100 ही था। और इस बार का क्वेश्चन कुछ टफ था। अभ्यर्थियों से जो बात की गई है, सर्वे ली गई है, उनके हिसाब से उनका कहना है कि क्वेश्चन इस बार का टफ था। साथ में कुछ अभ्यर्थियों का कहना है कि मैंने 110 से 115 के बीच में टच किया है और मेरा सही भी है। तो इन दोनों का बीच का अगर रेशियो हम निकालते हैं तो अंततः आप कह सकते हैं कि पंचानवे से 105 के बीच में कट ऑफ जो है 2018 का जा सकता है। और वहीं पे ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का जो कट ऑफ होने वाला है वो 90 से पंचानवे के बीच में रहेगा। वहीं पे आप सभी देख सकते हैं कि एससी का जो कट ऑफ होने वाला है 2018 पीआरटी का, वो 85 से 90 के बीच में जाएगा। और क्वेश्चन जो था, क्वेश्चन का लेवल जो था ठीक था। कुछ का कहना है कि क्वेश्चन भारी था, लेकिन कुछ ऐसे सेक्शन थे जहां पे बच्चे अच्छा स्कोर कर रहे हैं। तो उसको देखते हुए उसके अकॉर्डिंग एससी का जो कट ऑफ इस बार होने वाली है वो पंचानवे से नब्बे के बीच में रहेगी। वहीं पे एसटी की बात करें तो एसटी का कट ऑफ जो होने वाला है पचासी के बीच में रहने वाली है। तो ये कट ऑफ जो डिसाइड किया गया है अभ्यर्थियों के द्वारा दिए गए अनुभव, उनके द्वारा सोल्व किए गए और करेक्ट क्वेश्चन को देखते हुए ये जो कट ऑफ है वो निर्धारित की गई है। और 2016 और 2017 के जो कट ऑफ है आप सभी देख सकते हैं कि कट ऑफ क्या था और इस बार भी कट ऑफ क्या रहने वाली है उसको भी देख सकते हैं। क्वेश्चन का जो पेपर, क्वेश्चन पेपर था उसका लेवल भी काफ़ी अच्छा था। कुछ सेक्शन इजी थे जहां पे बच्चे काफ़ी अच्छे नंबर प्राप्त कर रहे हैं। उसको ध्यान में रखते हुए ये कट ऑफ डिसाइड किया गया है। तो आप सभी जितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि आपने कितना क्वेश्चन सही अटेम्प्ट किया है। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों के बीच में इसे शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख पाए, चैनल से जुड़ पाए। और पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।